आप सभी का आपके अपने चैनल Ranjan study Centre पर स्वागत है। ये वीडियो अपडेट मैं West Bengal board class twelve के सभी स्टूडेंट के लिए लाया हूँ और ये वीडियो अपडेट इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट के बारे में है। जो भी स्टूडेंट नए जुड़े होंगे चैनल पे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि क्लास ट्वेल्व के बाद आगे के लिए भी किसी किसी प्रकार का सजेशन होगा कि ट्वेल्थ के बाद आपको क्या करना चाहिए, क्या आपके लिए बेटर ऑप्शन रहेगा, उन सभी का आपको सुझाव दिया जाएगा। कॉलेज से रिलेटेड सारी पढ़ाई की तैयारी भी कराई जाती है चैनल पे, इसीलिए सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इकोनॉमिक्स में दो इंपॉर्टेंट अंतर हम लोग डिफ, डिफ, डिफरेंसेस का डिस्कस करेंगे। भुगतान संतुलन में चालू खाता और पूंजी खाता, जिसे हम लोग करेंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट और कैपिटल अकाउंट कहते हैं, इसमें अंतर देखेंगे। दूसरा अंतर देखेंगे व्यापार संतुलन और भुगतान संतुलन में अंतर। ये पंद्रह अठारह में रिपीटेड क्वेश्चन है। जो भी क्वेश्चंस मैं करा रहा हूँ हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट है और ये रिपीटेड क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं। ठीक है, तो देखिए चालू खाता और पूंजी खाता क्या है। चालू खाता को इंग्लिश में करेंट अकाउंट कहते हैं, पूंजी खाता को कैपिटल अकाउंट कहते हैं। चालू खाता में लिखिएगा इससे शामिल मदों का लेन देन वर्ष भर चालू रहता है, लेकिन पूंजी खाता में इससे शामिल मदों का लेन देन वर्ष भर चालू नहीं रहता है। इसमें भौतिक अभौतिक दोनों मद शामिल होते हैं, इसमें केवल पूंजीगत मद शामिल होते हैं। इस खाते के आधार पर किसी देश की व्यापारिक स्थिति का पता चलता है। इस खाते के आधार पर किसी देश की व्यापारिक स्थिति का पता नहीं चलता है। ऑपोजिट लिखना है। इस खाते का अनुकूल या प्रतिकूल होना भुगतान संतुलन पर बहुत अधिक प्रभाव डालता है। इसका अनुकूल या प्रतिकूल होना कोई प्रभाव नहीं डालता है। इसमें दृश्यगत, अदृश्यगत और अचायित मद शामिल रहते हैं। इसमें पूंजी, ऋण, विनियोग से संबंधित मद शामिल होते हैं। ये अंतर कंप्लीट होता है। दूसरा अंतर व्यापारिक संतुलन और भुगतान संतुलन में अंतर करेंगे। तो show the distinction between balance of trade and balance of payment. Previous year का है, इंपॉर्टेंट है। व्यापार संतुलन, भुगतान संतुलन क्या है? बैलेंस ऑफ ट्रेड और बैलेंस ऑफ पेमेंट। तो व्यापार संतुलन में प्रत्यक्ष रूप से आयात निर्यात होने वाली वस्तुएं शामिल होती हैं। भुगतान संतुलन में प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष दोनों तरह की आयात निर्यात की जाने वाली वस्तुएं शामिल होती हैं। यह एक संकीर्ण धारणा है, यह भुगतान संतुलन में शामिल रहता है। यह एक विस्तृत धारणा है, इसमें व्यापार संतुलन शामिल होता है। इसमें केवल भौतिक वस्तुएं शामिल होती हैं, इसमें भौतिक, अभौतिक और पूंजीगत वस्तुएं शामिल होती हैं। यह अनुकूल, प्रतिकूल और संतुलित हो सकता है, यह केवल संतुलित ही होता है। यह देश की आर्थिक स्थिति का घोतक नहीं है, यह देश की वास्तविक आर्थिक स्थिति का घोतक होता है। यह अंतर्राष्ट्रीय लेन देन का पूर्ण विवरण नहीं है, यह अंतर्राष्ट्रीय लेन देन का पूर्ण विवरण है। व्यापार संतुलन केवल व्यापार की जाने वाली वस्तुओं की मात्रा, दिशा और प्रकृति की जानकारी देता है। भुगतान संतुलन किसी देश के कुल विदेशी व्यापार की जानकारी देता है।
अगले क्वेश्चन में हम लोग डिस्कस करेंगे उत्पादन प्रोडक्शन के बारे में। उत्पादन प्रक्रिया के तीन अवस्था हैं, कुल उत्पाद, औसत उत्पाद, सीमांत उत्पाद। तो ये जरूर देखिएगा आप सभी को। इस वीडियो को नए जुड़े होंगे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ठीक है, धन्यवाद।